मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ एक और फलाहारी की रेसिपी, aloo sabudana namkeen, जो बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही हेल्दी है। तो आइए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। यहाँ पे मैंने लिया तीन कच्चे आलू, आधा कटोरी नायलॉन साबूदाना, मूंगफली आधी कटोरी, कुछ सूखा नारियल, हरी मिर्च, एक करिया पत्ती की स्ट्रिप, एक स्पून जीरा, कोटी काली मिर्च, नमक, शक्कर और तेल तलने के लिए। सबसे पहले मैंने नायलॉन साबूदाना, ये मोटा वाला साबूदाना, उसमें पानी छिड़क के पाँच मिनट के लिए रख दिया। अब मैं आलूओं को खीस ले रही हूँ। सारे आलूओं को खीस लूँगी और अब इनको मैं अच्छे से पानी से वॉश करूँगी। इसको मैं दो तीन बार पानी से वॉश की हूँ। आप इसको तब तक वॉश करना जब तक कि इसमें से पूरा स्टार्च ना निकल जाए। अच्छे से निचोड़ते हुए इसको हमें साफ़ पानी से दो तीन बार धो लेना है। अब मैं फाइनली धो रही हूँ, धो के मैं आपको दिखा दूँगी। इसमें का ऑलमोस्ट पूरा स्टार्च निकल गया। अब मैं इनको अच्छे से निचोड़ ली हूँ। मैं इनको 20 मिनट के लिए या आधे घंटे के लिए धूप में सुखा दूँगी। मैंने इनको धूप में डाल दिया है। आधे घंटे बाद मैंने इनको निकाल दिया। आधे घंटे बाद आप देख सकते हैं ये काफ़ी खुले खुले हो गए हैं और उनका स्टार्च भी निकल गया। ऐसे करने से आलू आपस में चिपकता नहीं है और अच्छे से क्रिस्पी बनता है। अभी मैंने कढ़ाई में ऑयल डाला है तलने के लिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ फली दाना। फली दाना डाल के मैं इनको अच्छे से फ्राई करूँगी। फली भुन गया है, मैं इसमें डाल रही हूँ सूखा नारियल। सूखा नारियल को ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्दी भुनता है, तो इसलिए इसको लगातार चलाते हुए भुनना है। सूखा नारियल भी हो गया, फली भी हो गया, मैंने इनको निकाल लिया। अब सेम पैन में मैं डाल रही हूँ आलू, जिनको हमने खीस के धूप में सुखा लिया था धो के। आलू थोड़ा थोड़ा करके डालना, एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है। अभी कंटिन्यू चलाते हुए इसको मिक्स करना, अदरवाइज़ ये आपस में चिपक जाएंगे। मैंने इसको पानी में अच्छे से वॉश करके सुखाया था, इसलिए ये अलग-अलग बने हैं। अगर हम लोग अच्छे से नहीं वॉश करेंगे तो वो एक जगह इकट्ठा हो जाएगा। और मैं इसको छन्नी में डाल रही हूँ। छन्नी में डालने से उसमें का पूरा जो ऑयल है वो निकल जाएगा। अब सेम उसी ऑयल में मैं डाल रही हूँ साबूदाना, मोटा वाला नायलॉन साबूदाना, जिसको पानी डाल के मैंने थोड़ी देर के लिए पाँच मिनट के लिए रख दिया था। पानी डाल के रखने से साबूदाना नरम हो जाता है और अंदर तक अच्छे से सिक जाता है और हम लोग फ्राई करते समय वो फूट के हमारे ऊपर नहीं गिरता है, मतलब फ्राई करने में इजी रहेगा। अब मैंने साबूदाना को भी भून लिया। अब मैं सारी चीज़ें छन्नी में डाल रही हूँ, साबूदाना, आलू, सूखा नारियल, फल्ली। अब मैं इसमें लगाऊंगी तड़का। उसके लिए मैंने तड़का वाला पैन लगा दिया, उसमें एक स्पून ऑयल डाल के अब मैं उसमें डाल रही हूँ ग्रीन चिल्ली। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना, क्योंकि हम लोग इसमें काली मिर्च भी डालेंगे। ग्रीन चिल्ली को हमें एकदम क्रिस्पी होते तक फ्राई करना, उसमें नमी नहीं रहना चाहिए। अगर उसमें नमी रहेगा तो ये हमारे मिक्सचर को भी सॉफ्ट कर देगा, इसलिए हमें उसको एकदम क्रिस्पी फ्राई करना, अदरवाइज़ आप उसको स्किप भी कर सकते हो। अब मैंने डाला है करिया पत्ती। करिया पत्ती के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ जीरा।
जीरा डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करके अब इस तड़के को मैं डालूंगी हमारे साबूदाना और आलू के मिक्सचर के ऊपर। अब मैं इसमें डालूंगी बाकी सारे मसाले। सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ स्पून काली मिर्च, कुटी हुई काली मिर्च है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ नमक हाफ स्पून, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। फिर उसके बाद शक्कर डाल रही हूँ वन फोर्थ स्पून। आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हो अगर आपको मीठा नहीं पसंद है तो, अदरवाइज़ आप डाल सकते हो। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। बस हमारा साबूदाना बन के रेडी है। आप भी ये क्रिस्पी टेस्टी साबूदाना बनाइए और बताइए। अच्छा लगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.